आप देख रहे हैं DD KI Pathshala. सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। Hello my dear student and friend, आज हम marriage leave application के बारे में जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI Pathshala, मैं हूं आपका गुरुजी धनेश्वर ध्रुव जी। तो करते हैं application लिखना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, भाई के विवाह में जाने हेतु आवेदन पत्र लिखते हैं। मान लिया जाए अगर क्वेश्चन आता है, write an application to your principal या headmaster for 7 days leave on account of your brother's marriage, है ना, कि अपने प्रधान पाठक को 7 दिनों के लिए आवेदन पत्र लिखिए कि आप जो है अपने भाई के विवाह में जा रहे हैं। तो किस तरह से हम लोग आवेदन पत्र लिखेंगे वह जानते हैं। तो सबसे पहले आवेदन पत्र लिखने से पहले मार्जिन खींच लेते हैं, ऊपर से नीचे की ओर एक लकीर, और जस्ट उससे चिपका कर लिखेंगे टू, है ना। और टू लिखने के बाद क्या लिखेंगे, द हेडमास्टर या द प्रिंसिपल, ये लिख लिए। फिर पता लिखेंगे गवर्नमेंट मिडिल स्कूल गरियाबंद, है ना। अगर प्राचार्य को लिख रहे हो तो गवर्नमेंट हाई स्कूल गरियाबंद, इस तरह से लिख सकते हैं। देन उसके बाद क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे, मार्जिन से चिपका कर subject an application for leave, ये लिख लिए, फुल स्टॉप लगा लेते हैं। फिर जस्ट सब्जेक्ट के नीचे लिखेंगे सर, महोदय या श्रीमान, ये लिख लेंगे। फिर पहला पैराग्राफ लिखेंगे, और पैराग्राफ लिखते हैं तो थोड़ा आगे बढ़ के लिखेंगे, जैसे द गवर्नमेंट और application के सीध में लिखेंगे, है ना। तो उसमें लिखेंगे I beg to say that, सविनय निवेदन है कि I beg to say that I am going to Raipur today, आज मैं रायपुर जा रहा हूँ। क्यों जा रहा हूँ ये लिखना है, कारण लिखना है। To attend my brothers marriage, है ना, अपने भाई की शादी में सम्मिलित होने। कहाँ जा रहा हूँ, रायपुर जा रहा हूँ, ये लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट लिखेंगे so I will not be able to attend the school from 11/4/2021 to 17/4/2021, ये लिख लेंगे। अर्थात अतः इसलिए मैं सो इसलिए है ना, मैं ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस से सत्रह चार दो हज़ार इक्कीस तक विद्यालय नहीं जा पाऊँगा, है ना, अटेंड नहीं कर पाऊँगा, ये लिखेंगे। ये पहला पैराग्राफ हो जाएगा। एंड सेकंड पैराग्राफ में लिखेंगे, जस्ट I beg है उसके सीध में लिखेंगे, है ना। So kindly grant me seven days leave from eleven four two thousand twenty one to seventeen four two thousand twenty one, ये लिख देंगे। अर्थात सो अतः, है ना, अतः आप मुझे ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस से सत्रह चार दो हज़ार इक्कीस तक सात दिनों का अवकाश देने की कृपा करेंगे, ये बन जाएगा। और जस्ट उसके नीचे लिख देंगे thanks, धन्यवाद, और उसके नीचे मार्जिन से चिपका कर लिखेंगे डेट, है ना, लिख लेना जिस तारीख को आप लिख रहे हो, ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस, ये लिख लिए। अब राइट साइड में लिखना है आपको आपका आज्ञाकारी, अर्थात you are obediently, आपका आज्ञाकारी। उसके बाद लिख लेना नेम, अपना नाम लिख लिए, और क्लास, क्लास लिख लेंगे, ठीक है। तो ये हाई स्कूल और मिडिल स्कूल दोनों के लिए आवेदन पत्र काम आएगा। आशा करता हूँ यह वीडियो लेसन आपको अच्छा लगा होगा। और अधिक ग्रामर एवं वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबाइए बेल आइकन को, ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो इसी आशा के साथ आज का ऑनलाइन क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।